लगातार यहाँ पे जो दिवाली और होली तमाम जो स्थितियां हैं, जो तस्वीरें हैं, वो हम एक बार फिर से नरेंद्र मोदी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बन रहे हैं और उन्होंने शपथ ले ली है और पूरी तरह से देश में जश्न का माहौल है। हमारे साथ बात करने के लिए भाजपा के प्रवक्ता राजीव रंजन जी हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि 2024 में नरेंद्र मोदी, नीतीश कुमार और नायडू तीनों एक साथ मिलके एक नए अध्याय की शुरुआत करेंगे। राजीव जी, पूरी तरह से भाजपा कार्यालय हो या तमाम देशवासी हो, वो जश्न मना रहे हैं और सीधे तौर पे उनका मानना है कि एक बार फिर से नए अध्याय की शुरुआत होगी और देश के विकास के लिए नरेंद्र मोदी एक नई गाथा लिखेंगे।
नहीं, ये तो पूरी देश की जनता ने आज नहीं, वर्षों से 2014 से ही लगातार नरेंद्र मोदी जी को मैंडेट देने का काम किया है। सीटें बढ़ती घटती रहती हैं, हम उससे हतोत्साहित होने वाले नहीं हैं। हमारी सीटें अच्छी आई है, हमारी जो आ, सरकार है आज अपने सेप में आने जा रही है। इस सरकार का आप देखेंगे जो पिछले चरण का जो आ, कार्यक्रम था, जो काम पिछले दो टर्म्स में हुए हैं, उससे बेटर परफॉर्म करेगी इस बार ये सरकार। और जो एनडीए का एनडीए का पूरा कुनबा, पूरा टीम ऑफ एनडीए मिल करके नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एक नया इतिहास रचने का काम करेगा। और जिस तरह से देश और दुनिया में भारत का नाम और बड़ा हुआ है, इसको और बड़ा कराने के नए नए आयाम इसमें जुड़ते जाएंगे।
लेकिन विरोधी जिस प्रकार से सवाल उठा रहे थे कि चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार टूट सकते हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू एक नए अध्याय लिखने की शुरुआत।
तो कहाँ <laughs> ये तो टाई टाई फिस हो गया विपक्ष का ये दावा। आज नीतीश जी के भी पार्टी के लोग मंत्री पद का शपथ ले रहे हैं, तो ये तो टाई टाई फिस हो गया। विपक्ष का गाल बजाने का काम था, गाल बजा रहा है, जो आज तक वो करता आया है। काम कुछ करना नहीं है, बस भ्रम फैलाना है। तो जो भ्रम फैलाने में महारत हासिल है इन लोगों को, वही कर रहे हैं। आज देखिए, चंद्रबाबू नायडू जी की पार्टी हो, नीतीश कुमार जी की पार्टी हो, चिराग जी की पार्टी हो, मांझी जी की पार्टी हो, या फिर एनडीए में और भी जो दल हैं, सभी दल से लोग ईमानदारी से, निष्ठा से नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार में शामिल हो रहे हैं। और ये नई इबादत लिखेगा देश। आप देखेंगे इस बार और भी मजबूती से और भी ताकत से, अगर हमसे कहीं कोई चीज़ छूट गई है पिछले दो टर्म्स में, तो उसको भी इस बार हम लोग पूरा करने का काम करेंगे।
नरेंद्र मोदी ने जो लकीर खींचने का काम किया, 2029 तक विकास की जो गाथा की बात कह रहे हैं कि नया इतिहास लिखा जाएगा, विकास होगा, देश में जो बेरोजगारी है, जो मुद्दा है, ये तमाम चीज़ों को ख़त्म करने के लिए नरेंद्र मोदी पूरी तरह से तत्परता के साथ काम करेंगे। लेकिन एक आखिरी सवाल है कि बिहार से इस बार कई मंत्री बने हैं, चिराग पासवान की बात कर ली जाए, गिरिराज सिंह हो गए हैं, जीतन राम मांझी बन रहे हैं, बीजेपी के तमाम जो बड़े नेता हैं वो बन रहे हैं, तो बिहार से कहीं ना कहीं एक बड़ा तबका जो है वो मंत्रिमंडल में शामिल हो रहा है, तो बिहार को विशेष राज्य का दर्जा इस बार मिल पाएगा?
बिल्कुल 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 विशेष बिहार के लिए विशेष ध्यान पहले भी आदरणीय प्रधानमंत्री ने रखा है, आगे भी बिहार के लोगों को उन पर भरोसा है, बिहार के लोगों के साथ, बिहार के साथ हमेशा न्याय हुआ है एनडीए की सरकार में, आगे भी न्याय होगा।
क्योंकि बिहार में डबल इंजन की सरकार है और केंद्र में आपकी सत्ता।
जो यथोचित आवश्यकताएं होंगी बिहार की वो पहले भी पूरी की गई हैं, आगे भी पूरी की जाएंगी। अभी तो डबल इंजन की सरकार है, तो जो भी लंबित कार्य हैं, मैंने पहले भी कहा, जो भी लंबित कार्य हैं उसको पूरा करने का काम किया जाएगा। और सबसे पहले हम आपको आश्वस्त करना चाह आश्वस्त करना चाहते हैं कि विपक्ष भ्रम फैलाएगा, उससे बचने की ज़रूरत यहाँ की जनता को है। भ्रम फैलाकर इन्होंने सिर्फ काम तो कुछ नहीं किया, जब मौका मिला तो कभी चारा लूटे, कभी खजाना लूटे। सारे के सारे सिस्टम जितने चलाने वाले सिस्टम चलाने वाले लोग हैं, सब के सब बेल पे बाहर हैं। तो ऐसे लोगों को जनता जान चुकी है। अब हमें भरोसा है कि जो मैंडेट भारत की सरकार को मिला है देश की महान जनता के द्वारा, इसका हम लोग भरपूर सूद सहित जो जनता ने हम पर भरोसा दिखाया है उसको हम लोग सूद समेत उनको वापस करेंगे।
चलिए सीधे तौर पे राजीव रंजन जी थे, बीजेपी के प्रवक्ता हैं और इन्होंने सीधे तौर पे कहा है कि 2024 से 2029 तक जो सरकार चलेगी वो सफलतापूर्वक चलेगी और एक नया आयाम, नया अध्याय नरेंद्र मोदी देश की जनता को देने का काम करेंगे और नया लकीर विकास के नाम पे खींचा जाएगा। कैमरामैन रोशन के साथ रोहित, Natraj News, पटना।